हेलो फ्रेंड, एक बार फिर आपका स्वागत है Kanchan Life Line चैनल पर। आज मैं वीडियो पर Debistal Gm tablet की जानकारी लेकर आई हूँ, लेकिन इससे पहले एक बार आपको याद दिला दूँ, चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि आने वाले वीडियो की जानकारी आप तक पहुँच सके। साथ ही पूरी जानकारी के लिए वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें और अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ चैनल को लाइक शेयर ज़रूर करें। तो आइए हम Debistal Gm tablet के बारे में बात करते हैं। यह लीफोर्ड कंपनी द्वारा निर्मित है और इसमें ग्लिमेपिराइड और मेटफार्मिन और पियोग्लिटाजोन इस दवा के घटक हैं। Debistal Gm tablet का उपयोग गैर इंसुलिन डिपेंडेंट मधुमेह टाइप टू के लिए किया जाता है, जो रक्त शर्करा को कम करने के लिए आहार और व्यायाम के सहायक के रूप में होता है। यह उन रोगियों में रक्त शर्करा को कम करने के लिए इंसुलिन के साथ संयोजन में उपयोग किया जाता है, जिनके हाइपोग्लाइसीमिया को आहार और व्यायाम से नियंत्रित नहीं किया जा सकता है और जो एक मौखिक हाइपोग्लाइसेमिक एजेंट के साथ संयोजन में होता है। तो फ्रेंड, इस तरह से Debistal Gm tablet एक ऐसी दवा है, इसका उपयोग टाइप टू मधुमेह से पीड़ित रोगियों के इलाज में किया जाता है, जो आहार और व्यायाम के माध्यम से रक्त शर्करा के स्तर को नियंत्रित नहीं कर सकते हैं। इसलिए इस दवा का उपयोग रक्त शर्करा के संबंध में आहार और व्यायाम के सकारात्मक प्रभावों को बढ़ाने के लिए किया जाता है। Debistal Gm tablet एक प्रकार की एंटी डायबिटिक दवा है जो इंसुलिन को रिलीज करने में अग्नाशय की मदद करता है, जिससे रक्त शर्करा के स्तर को कम करने में मदद मिलती है। तो फ्रेंड, इस तरह से यह टाइप टू डायबिटीज़ और हाइपर ग्लाइसेमिया की स्थिति में इस दवा का इस्तेमाल किया जाता है। इस दवा के कुछ सामान्य दुष्प्रभाव जैसे सिर दर्द, रैशेस या फिर मतली, उल्टी, दस्त, हार्ट बर्न या फिर एडिमा यानी सूजन जैसे कुछ सामान्य दुष्प्रभाव होते हैं और जल्द ही समाप्त नहीं होते हैं, तो आप इस दवा को बंद करके डॉक्टर की सलाह ले सकते हैं। इस दवा का प्रभाव दो से तीन घंटे के अंदर देखा जा सकता है। साथ ही यह शुरुआत के बाद 24 घंटे तक इस दवा का शरीर में सक्रिय रहती है। अगर दवा की खुराक भूल जाते हैं तो अगली खुराक का समय सामने है तो मिस्ड डोज को छोड़ा जा सकता है। दवा का ओवरडोज न लें, इससे दुष्प्रभाव बढ़ सकते हैं।
यह एक कॉम्बिनेशन दवा है जो ब्लड शुगर लेवल को नियंत्रित करने में मदद करती है। साथ ही यह इंसुलिन के उचित उपयोग में मदद करती है, जिससे ब्लड शुगर के स्तर कम हो जाते हैं। Debistal Gm tablet को आपके डॉक्टर द्वारा बताई गई खुराक और अवधि के अनुसार ही लिया जाना चाहिए। साथ ही पेट खराब होने से बचने के लिए इसे खाने के साथ लिया जाना चाहिए और दवा को हमेशा नियमित समय पर ही लें और खुराक को डबल ना होने दें। इससे ओवरडोज कम ब्लड शुगर का कारण बन सकता है। तो फ्रेंड, इस तरह से यह दवा उच्च ब्लड ग्लूकोज यानी शर्करा के स्तरों को नियंत्रित करने में मदद करती है। यह आपके शरीर से मूत्र के माध्यम से अतिरिक्त ग्लूकोज निकालने में मदद करता है। यह हार्मोन इंसुलिन के प्रति शरीर की प्रतिक्रिया को बेहतर बनाता है, जो शरीर में ब्लड शुगर लेवल को नियंत्रित करने के लिए जिम्मेदार है। इंसुलिन ब्लड ग्लूकोज लेवल को कम करने में मदद करता है और खाना खाने के बाद उसके बढ़ने की रोकथाम करता है। निर्धारित अवधि तक इसका सेवन जारी रखें और ब्लड ग्लूकोज के लेवल को कम करना डायबिटीज़ को नियंत्रित करने का प्रमुख हिस्सा है। अगर आप इन स्तरों को नियंत्रित कर सकते हैं तो आप में डायबिटीज़ के कारण होने वाली गंभीर जटिलताओं जैसे कि किडनी का नुकसान, आँखों में नुकसान या फिर तंत्रिका संबंधी समस्याएं और हाथ पैरों का नुकसान जैसे जोखिमों की संभावनाएं कम हो जाएंगी। उचित आहार और व्यायाम के साथ इस दवा का नियमित सेवन आपको स्वस्थ और सामान्य जीवन जीने में मदद करेगा। तो फ्रेंड, इस तरह से Debistal Gm tablet की जानकारी यहीं पूरी होती है और आशा करती हूँ कि इसकी जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। तो प्लीज़ चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।